आज में लेकर आया हूँ आप लोगों के लिए बहुत ही बैटरीन सा ब्लुटूथ मॉड्यूल जिसे देख करके आप बहुत ही खुस हो जाएंगे क्योंकि इस ब्लुटूथ मॉड्यूल में बहुत सारे फंक्शन से और यह ब्लुटूथ मॉड्यूल मातर 130 रुपे में मिलता है गाइज इस Bluetooth मॉडियल में आप माइक लगा सकते हो 5 प्लस 5 वाट का स्पीकर का आउटपुट ले सकते हो और इसमें बैटरी भी लगती है खास बात यहा है कि इसमें कोई भी हमें BMS लगाने की जरुरत नहीं है अल्रेडी इसमें BMS इन बिल्ड है तो इसमें हम 5 वल्ट इंपूट पावर सप्लाई दे करके चार्ज कर सकते हैं बैटरी को और यहाँ पर टर्न आउन आप का भी स्वीच दिया हुआ है तो आईए गाइज इस Bluetooth मॉडियल को हम डीटेल में देखते हैं इस Bluetooth मॉडियल में कई सारे functions दिया हुए है तो आईए सबसे पहले हम functions को जानते हैं क्या क्या functions दिया हुआ है गाइज इस Bluetooth मॉडियल में हम डाइरेक्ट 5 प्लस 5 वाट के speakers को connect कर सकते हैं हमें कोई भी amplifier लगाने के जरुरत नहीं है दूसरी बात कि हमें इसमें बैटरी लगाना है और बैटरी को चार्ज करने के लिए कोई भी हमें BMS सिस्टम नहीं लगाना होगा यहाँ पे हमें डाइट 5 वोल्ट का input power supply चार्जिंग पे लगाना है micro USB cable और बैटरी चार्ज होने लगेगी और यहाँ पे देखिए गाई दो LED दिया हुआ है इसमें जो की indicate करेगा या on है या off है या फिर यह charging mode पे है और यहाँ पे एक switch भी दिया हुआ है on off का और इसमें हम mic भी connect कर सकते हैं और ecosystem है जब हम mic में बोलेंगे तो यह eco करेगा sound हमारा और जब हम इसमें mic connect करेंगे तो आवाज के साथ साथ हमारी music भी सुनाई देगी अगर आप music नहीं चाते हैं सुनना तो music नहीं भी सुनाई देगी यह सारे functions दिये हुए है इस Bluetooth module में है जो की मुझे बहुत ही पसंद आया लेकिन एक चीज इसमें कमी है जो की display की इसमें display न ना ही मुझे remote मिला और ना ही speakers यहाँ पर output connect करने के लिए यह flip card पे आपको मिल जाएगा 349 रुपे में आप देख सकते हो यहाँ पर same to same यही Bluetooth module है और यह online 349 रुपे लिखा हुआ है लेकिन offline मुझे 130 रुपे ही पड़े आईए अब इसमें speakers को connect करके दिखा देता हूँ इस दोनों speakers को में मैंने wires को connect कर दिया है और left right को देखते हुए यहाँ पे मैं दोनों speakers के wire को इसमें लगा देता हूँ positive negative देखकर के मैंने इसमें wires को connect कर दिया था और guys हमें यहाँ पे battery लगाना है आप चाहे तो कोई सा भी power supply DC का लगा सकते हो power supply हमें यहाँ पे 3.7V से 5V का input power supply देना होगा तो यह 3.7V की battery को मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ positive negative देखकर के मैं पहले ही यहाँ पे connector में connect कर दिया हूँ और diet हम मैं इसको यहाँ पे लगाता हूँ तो यह on नहीं होगा क्यूंकि यहाँ पे एक switch लगा हूँ है switch को मैं जैसा ही on करूंगा तभी यह turn on होगा यह देखा आपने और यहाँ पे एक blue LED जल गई है क्यूंकि यह Bluetooth मोड्यूल हमारा on है इसी कारण से guys इसमें कोई सा भी remote नहीं दिया हुआ है लेकिन ऐसा नहीं है कि कोई सा भी remote नहीं काम करेगा जितने भी Bluetooth मोड्यूल के remote है न वो सारा का सारा remote इस Bluetooth मोड्यूल में काम कर जाएगा guys अभी आप music सुनो और जो भी चीज में दिखाता हूं functions वगेरा वो सारा चीज अभी आप देखो उसके बाद मैं वीडियो के last मैं आपको suggest करूंगा कि आपको खरीदना चाहिए या फिर नहीं खरीदना चाहिए यह Bluetooth मोड्यूल मेरे पास 3D printed दो कुछ इस तरह से गोल गोल बनाया हुआ है तो इसमें मैं speakers को लगा देता हूं ताकि बेस आपको सही से पता चल सके अब इसमें मैं charging लगा कर दिखाता हूं देखिए ये मैं micro USB के charger को इसमें लगाया और ये दूसरी LED जल गई यानि कि ये बैटरी हमारी चार्ज हो रही है यहां में से और ये देखिए charging भी हो रही है और ये फिर on भी है तो मैं यहां से charging अभी हटा देता हूं और इसमें से एक माइक को connect करके दिखाता हूं माइक मैं यहां पर use कर रहा हूं बोया M1 का और ये बोया M1 मैं अभी camera में use कर रहा था लेकिन अब मुझे यहां पर use करने के लिए देखिए गाए जहां पर एक connector मिलेगा बोया M1 में आपको जब आप खरीदोगे तो ये और इसको हमें यह यहां पर कुछ इस तरह से लगाना है और इसके जो कनेक्टर है उसको हमें यहां पर लगाना है देखिए मैंने इसमें कनेक्ट कर दिया और अभी हम कुछ बोलेंगे तो यहां पर सुनाई नहीं देगा यहां पर हमें स्वीच को करना होगा कैमरा मौड पर उसके बाग यहीं मैं यहीं स्युन दो मिजी चुनना चाते हो तो मौड बढ़ा ना होगा उसके बाद मीजी के साथ में हमारा आवाज भी सुनाई देगा देखना हलो एलो हलो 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 है एलो ही वेलकम बागी चैनल आप देख चीछ तरह से यह काम कर रहा है है कि यह काम कर रहा है यह माइक्टर फॉन हमारा ओटो में जिसालर हो जाता है अगर माइक का आवाद कम करना चाहते हैं तो यहां पे मैं यहां से रिमोट से वॉल्यूम कम करना होगा तब कम हो जाता है उसके बाद हमें यहां पे मीजिक बढ़ाता हूं मैं काम केवल मीजिक कर रहे हैं पर हाई हलो देख सकते हूँ केवल मीजिक यहां पर काम कर रहा है और माइक का आवाज अगर बढ़ाना है तो यहां से रिमोट से हमें बढ़ाना होगा है हलो हाई टोटल बंध हो गया हमारा कुछ इस तरह से यह हमारा काम कर रहा है यह ब्लुटूथ मॉड्यूल और काफी अच्छा है एकदम functions एकदम rechargeable से लेकर on-off और mic वाला functions इस Bluetooth मॉड्यूल में FM एंटीना के wire को connect करने के लिए इस जगा पर जगा दिया हुआ है तो हमें यहां पर solar कर लेना है एक वायर को और इस वायर को मैं यहां पर connect कर देता हूं और अब FM को चेक करके दिखाता हूं कि अब अब इस ब्लुटूथ मॉड्यूल को पर्चेस करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए तीन सो उन्चास रुपे में या तो फिर एक सो तीस रुपे में जहां तक बात रही इस ब्लुटूथ मॉड्यूल के साउंड क्वाइलिटी की तो काफी अच्छी है पांच वाट का हमारा बहुत ही बढ़िया आउटपुट आ जाता है इस ब्लुटूथ मॉड्यूल से गाइस यगर यह 120-30 रुपे में मिलता है आपको आप खरीद ले आपको पसंद आई होगी पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कर दो चैनल में नहीं हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो बाई गाइस मिलता हूं नेक्स वीडियो में